Hey the lovies, how are you all? कैसी है मेरी लवीज आर्मी, मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। गाइस, आज हम लोग जो रीडिंग्स करने वाले हैं वो देखने वाले हैं कि सामने वाली पार्टी का नेक्स्ट एक्शन क्या होने वाला है, आपके पार्टनर की करंट एनर्जीज क्या हैं और आने वाले टाइम में उनका नेक्स्ट एक्शन क्या होगा, क्या बदलाव देख सकते हो आप उनके बिहेवियर में, इस रिलेशनशिप में। स्टार्ट करेंगे आज की रीडिंग्स। ध्यान रखें रीडिंग्स जनरल हैं, हो सकता है आपको रेजोनेट करे, हो सकता है आपको रेजोनेट ना करे। एनर्जीज पर फोकस करें और हाँ, कैंडल की फ्लेम को ध्यान से देखें जिससे कि हर रीडिंग आप इजीली दिल से रेजोनेट कर पाएंगे। ओके, सो आज मैं ये वाली डेक से रीडिंग करूँगी और आप सब तक ये रीडिंग ज़रूर पहुँच रही होंगी। और मैं लाइव सेशंस में भी आजकल आ रही हूँ, कोशिश करती हूँ हर दो तीन दिन में लाइव सेशन कंडक्ट करूँ जिससे आप लोग को गाइड गाइडेंस दे पाऊँ और आप सब तक ये गाइडेंस पहुँचे। अगर आपके पास लाइव सेशन की नोटिफिकेशंस नहीं आ रही हैं तो बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें, जिससे हर रीडिंग्स आपके पास सबसे पहले पहुंचेगी। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की रीडिंग्स। अपने पार्टनर का नाम मन ही मन विजुअलाइज करें और देखते हैं डिवाइन का इंडिकेशन आपके लिए, आपके रिलेशनशिप के लिए क्या होने वाला है। चलिए स्टार्ट करते हैं। डिवाइन मेरे व्यूअर्स को गाइड करें, उनके रिलेशनशिप की एनर्जीज क्या है, पार्टनर क्या सोच रहे हैं, सामने वाली पार्टी के दिमाग में क्या पिक्चर चल रही है, सामने वाला पर्सन क्या सोच रहा है, इन शॉर्ट व्यूअर का पार्टनर क्या सोच रहा है। प्लीज़ डिवाइन गाइड करें, प्लीज़ डिवाइन गाइड करें। पहले मैं ना अच्छे से शफल करूँगी कम से कम तीन से पाँच बार, उसके बाद मैं फिर कार्ड्स ओपन करूँगी। प्लीज़ डिवाइन गाइड करें, मेरे व्यूअर्स को गाइड करें, मेरे व्यूअर्स को गाइड करें। ये रीडिंग जिस समय भी आपके पास पहुंच रही है ये आपके लिए एक बहुत बड़ा संकेत है, टाइमलेस है, तो एनर्जी इस पर फोकस करें। चलिए स्टार्ट करते हैं। डिवाइन गाइड करें मेरे व्यूअर्स को, मेरे व्यूअर्स को गाइड करें और बताएं पार्टनर की करंट एनर्जीज क्या होने वाली हैं, पार्टनर के माइंड में, पार्टनर के दिमाग में, दिल और दिमाग में क्या पिक्चर चल रही है। Okay, we have page of swords, we have seven of pentacle, seven of swords, we have six of swords, we have ace of swords. <laughs> आज सारे कार्ड्स सोर्ड्स के ही आ रहे हैं। And we have page of cups. Okay, I hope cards बहुत अच्छे से आप लोगों को दिख रहे होंगे माय डियर। या बॉटम डेक चेक कर लेते हैं। We have ten of pentacles, जो कार्ड आज सुबह भी आया था जब हम लोग ने करंट एनर्जीज चेक करी थी।
ठीक है, तो सारे कार्ड्स हमारे सामने हैं। We have page of swords, we have seven of swords, six of swords, ace of swords, page of cups and ten of pentacles. ठीक है, okay, so according to the card energies जो यहाँ पिक्चर हमें दिख रही है, सबसे सबसे पहला इंडिकेशन जो मैं यहाँ पर देखकर आपको बता पाऊंगी, लड़ाई हुई है, फाइटिंग हुई है, किसी ना किसी बात को लेके लड़ाई अभी रिलेशनशिप में चल रही है। और इस लड़ाई के चक्कर में माइंड बहुत ज़्यादा चीज़ों को लेकर नेगेटिव हो गया है। माइंड में बहुत ज़्यादा चीज़ें नेगेटिवली ना भर गई हैं। ऐसा नहीं है कि सामने वाला पर्सन नहीं चाहता है, लेकिन ऐसा फील होता है दैट मेंटली बहुत ज़्यादा चीज़ें सोच रहे हैं, मेंटली बहुत ज़्यादा चीज़ों को लेके परेशान हो रहे हैं। एक जो कम्युनिकेशन होना चाहिए रिलेशनशिप में, वो अभी बहुत मिसिंग चल रही है। ऐसा भी हो रहा है कि आपके पार्टनर ने कुछ ऐसी बात बोली है जिसको लेके आप इमोशनली बहुत हर्ट हुए हो। इन शॉर्ट ऐसा फील होता है कि इन्होंने बोला पर इन्होंने करा नहीं, इन्होंने मुझसे बोला कि ये करेंगे बट ऐसा इन्होंने करा नहीं, ये पलट गए हैं, इन्होंने एकदम रिवर्स ले लिया है और इन्होंने सिचुएशन बिल्कुल बदल दी है। और इसी गलती के वजह से ये मुझसे बात नहीं कर रहे हैं। कुछ लोगों की सिचुएशन ऐसी भी दिख रही है, पर्सन के दिमाग में चीज़ें चल तो रही हैं, लेकिन जहाँ उसको इमोशनली बेटर करना चाहिए ना, I feel कि पर्सन ना थोड़ा पीछे हट गया है और सोच रहा है कि यू आर द वन जो इनिशिएट करे, यू आर द वन जो सामने से जाए, यू आर द वन जो चीज़ों को बेटर करने की कोशिश करे। ये फेज़ आप दोनों के रिलेशनशिप का एक हीलिंग फेज़ दिख रहा है और ये फेज़ में कम्युनिकेशन होना बहुत इंपॉर्टेंट है जो कि आप दोनों के बीच में नहीं है। ये सबसे बड़ा नेगेटिव पॉइंट है आप दोनों के रिलेशनशिप की करंट एनर्जीज का। आप लोग सोचते हो हम लड़ लेते हैं, हम झगड़ लेते हैं, कम्युनिकेशन बंद कर देते हैं, चार दिन बात नहीं होती, छः दिन बात नहीं होती, दस दिन बात नहीं होती, डिस्टेंस बढ़ता जाता है, एक महीने हो जाते हैं, दो महीने हो जाते हैं, छः छः महीने हो जाते हैं। फिर people are like ma'am communication ही नहीं हो रहा है, मैम बातचीत ही नहीं हो रही है, मैम छः महीने, एक इतनी सी बात, इतनी सी मिसअंडरस्टैंडिंग की वजह से चीज़ें ड्रास्टिकली बदल गई है। और वो ड्रास्टिकली इसलिए बदली है क्योंकि सिर्फ एक छोटी सी मिसअंडरस्टैंडिंग की वजह से, वो डिस्टेंस की वजह से चीज़ों में सेपरेशन हो गया है। Communication is important and communication को बंद नहीं करना है किसी भी हाल में। अगर आप ये वीडियो आप तक पहुंच रहा है, कम्युनिकेशन बंद करो। ठीक मैम, हम तो नहीं कर रहे कम्युनिकेशन बंद, वही बात नहीं कर रहे हैं। कुछ लोग ऐसे भी आते हैं, कुछ लोग की सिचुएशन में ये भी चल रहा होता है, हमने थोड़ी ना मैम बंद करी कम्युनिकेशन, वही नहीं कर रहे हैं, हम तो जा रहे हैं सामने से बोल रहे हैं, वो समझ ही नहीं रहे हैं, वो मान ही नहीं रहे हैं, वो अंडरस्टैंड ही नहीं कर रहे हैं। कुछ लोग के लिए ऐसा भी सिचुएशन आता है। तो उसको देखते हुए मैं ये भी बताऊंगी कि ये फेज़ जैसा चल रहा है चलने दो, थोड़े ही समय बाद एक कम्युनिकेशन होगी, कम्युनिकेशन होगी और पर्सन सामने से आएंगे। ये बात की तो मैं आपको श्योरिटी दे सकती हूँ।
खुद ब खुद सामने से आएंगे और खुद ब खुद ये आपसे, आपके साथ बात करने की कोशिश करेंगे, ये आप देख लेना। भले वो एक अनएक्सपेक्टेड कम्युनिकेशन होगी, पर वो होगी ज़रूर, क्योंकि यूनिवर्स भी नहीं चाहता कि आपका रिलेशन टूटे, यूनिवर्स भी नहीं चाहता कि आपका ये रिलेशन ख़त्म हो, यूनिवर्स भी नहीं चाहता कि आप दोनों के बीच में डिस्टेंस आए। यूनिवर्स ऑल्सो डिज़ायर कि कहीं ना कहीं आप दोनों के बीच में एक हेल्दी कम्युनिकेशन बने, लेकिन उसको बनाने के लिए हमें अपने स्तर से कोशिश करनी पड़ेगी आने वाले समय में। और मुझे तो ऐसा भी लगता है you never know, sudden में यूनिवर्स ही कोई कमाल ना कर दे, यूनिवर्स ही कम्युनिकेशन ना स्टार्ट कर दे। करंट एनर्जीज के थ्रू लड़ाई हुई है, चीज़ें नेगेटिव वे चल रही हैं, नेक्स्ट एक्शन बढ़िया होगा, विद इन फ्यू वीक्स के अंदर कम्युनिकेशन स्टार्ट होगी। और अभी का टाइम ऐसा है ना कि चीज़ों को समझो, अंडरस्टैंड करो। लोग आपको समझाने की भी कोशिश कर सकते हैं कि अच्छा ऐसा टाइम दिख रहा है जहाँ पर बहुत सारे लोग आपसे कम्युनिकेट करने की कोशिश करेंगे, आपको बात बताने की कोशिश करेंगे, आपको समझाने की कोशिश करेंगे। उस चीज़ को भी अपन को अंडरस्टैंड करना है। But as such there is no negativity. Negativity तो है, उन्होंने जो करा है वो बहुत गलत करा है और उसका ब्लेम वो आप पर डाल रहे हैं, वो उससे भी बड़ा गलत करा है, है ना। लेकिन धीरे धीरे सब सॉर्ट होगा, क्योंकि पता है मैंने क्या देखा, अगर हम नेगेटिव टॉपिक पर ही बात करते जाते ना तो वो नेगेटिविटी का पाइल ना बढ़ता जाता है और वो पॉजिटिविटी ना फिर छोटी सी दिखती है। इसलिए उस पाइल को हमको ख़त्म करना, जो पॉजिटिविटी वाली पाइल है उसको अपन को उठाना है। इस माइंडसेट से चलोगे तो हर चीज़ बेटर होगी, फेवरेबल होगी और सबसे बढ़िया होगी। अगर समझ में आई है आज रीडिंग्स, क्लेम कर पाए हो तो मुझे ज़रूर बताना। आप में से बहुत सारे लोगों ने बोला था मैम ये करंट एनर्जीज और नेक्स्ट एक्शन की रीडिंग्स बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल रहती है हम लोगों के लिए, तो जितना आप शॉर्ट एंड स्वीट बताते हो मैम बहुत अच्छा लगता है। इसलिए मैं ना रीडिंग्स को ज़्यादा एग्जैजरेट नहीं करती, वरना चाहो तो मैं पंद्रह पंद्रह, बीस बीस, तीस तीस मिनट की डाल सकती हूँ, लेकिन I feel like कि आपको समझ में आना चाहिए, आपको बोर नहीं होना, आपको चीज़ों को जानना है कि हो क्या रहा है, चल क्या रहा है, because time is important for everyone, चाहे वो आप हो चाहे वो हम हैं। ओके, तो आप इस बीच इस चीज़ को समझिए, कुछ गलत नहीं है, सब धीरे बढ़िया होगा, पर्सन को एहसास होगा, ये खुद इनिशिएटिव लेकर आएंगे, लेकिन अभी जैसा चल रहा है चलने देना है, नेगेटिव बिल्कुल भी फील नहीं करना है। और मेरे साथ क्या बोलना है सबको, राधे राधे।